नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Paisanomics चैनल के ऊपर। आज की वीडियो में हम Short Selling कैसे करते हैं वो भी Angel One, ये जो एप्लीकेशन है इसके ऊपर, इसके बारे में देखने वाले हैं। तो जैसे कि देख रहे हैं, हमने यहाँ पे Angel One का एप्लीकेशन ओपन कर दिया है और मैं अभी वॉच लिस्ट में हूँ। वॉच लिस्ट में मैंने टॉप फाइव जो लूज़र है आज के दिन के, आज डेट है बीस जनवरी, तो 20 जनवरी के टॉप लूज़र जो है वो ऐड किए हैं। अब इंट्राडे Short Selling करना पड़ता है। इंट्राडे की टाइमिंग होती है नौ बज के पंद्रह मिनट से लेके तीन बज के तीस मिनट तक। आप इसके बीच में कोई भी स्टॉक पहले सेल करके फिर उसकी कीमत कम होने के बाद उसे बाय कर सकते हो और जो बीच में आपका डिफरेंस होता है वो आपका प्रॉफिट होता है। ये सिंपल शब्दों में Short Selling होती है कि पहले ही आपको स्टॉक जो होता है वो सेल करना होता है, उसे बाद में बाय करना होता है। तो नॉर्मली मैं क्या करता हूँ कि जो टॉप फाइव लूजर है उनमें से मैं स्टॉक सिलेक्ट कर रहा हूँ। आप एनालिसिस के बगैर कोई भी स्टॉक यहाँ पे Short Selling के लिए या फिर इंट्राडे के लिए ना चूज करें, क्योंकि उसमें रिस्क होती है। मुझे थोड़ी सी एनालिसिस पता है इसलिए मैं ये कर रहा हूँ और एजुकेशनल वीडियो है इसकी वजह से मैं रैंडम आपको बता के दिख करके दिखा रहा हूँ। फिर भी मैं आपको चार्ट के ऊपर दिखाऊंगा कि क्या लॉजिक यूज़ कर रहा हूँ। तो मैं यहाँ पे आज चूज़ कर रहा हूँ जे एस डब्ल्यू स्टील ये स्टॉक शॉर्ट करने के लिए। तो मैं यहाँ पे चार्ट्स के ऊपर जाऊंगा। चार्ट्स के ऊपर जाने के बाद आप यहाँ पे देख रहे हैं कि मैं पाँच मिनट का चार्ट यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ। इंट्राडे के लिए शॉर्ट टर्म टाइम फ्रेम लेना होता है और जैसे कि आप देख रहे हैं स्टॉक जो है वो ऑलरेडी आज के दिन गिरा है। तो यहाँ से गिरना चालू हुआ, फिर यहाँ पे एक अपवर्ड मूवमेंट आ गई या फिर पुल बैक आ गया, फिर स्टॉक डायरेक्टली नीचे आ गया और ये अपवर्ड मूवमेंट यहाँ पे आ गई है। अब ये जो आपको सपोर्ट दिख रहा है छोटा सा, ये सपोर्ट यहाँ पे ब्रेक हो रहा है, इसकी वजह से मैं ये स्टॉक जो है वो शॉर्ट के लिए ले रहा हूँ। यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस होगा क्योंकि ये स्विंग हाई बना है, स्विंग हाई के ऊपर हम यहाँ पे स्टॉप लॉस लगा देंगे। तो फोर सेवन फोर्टी एट के नीचे मैं यहाँ पे शॉर्ट करने वाला हूँ। चलिए सीधे चलते हैं बाइंग और सेलिंग के स्क्रीन के ऊपर। तो थोड़ा सा पीछे जाएंगे, फिर से एक बार सिलेक्ट करेंगे और सेल के ऊपर क्लिक करेंगे। All intraday position square off fifteen minutes before. आपको ये पता होना चाहिए कि तीन बज के तीस मिनट तक ही मार्केट ओपन रहता है, लेकिन इंट्राडे के जो ऑर्डर है वो तीन बज के पंद्रह मिनट पे आपको खुद एग्जीक्यूट करने होते हैं, वरना ऑटो स्क्वायर ऑफ हो जाते हैं और आपको पेनल्टी यहाँ पे देनी पड़ती है। तो इसका ही नोटिफिकेशन यहाँ पे आया है, तो इसको ओके कर देते हैं। इंट्राडे हमें सिलेक्ट करना है यहाँ पे और उसके बाद हमें यहाँ पे क्वांटिटी एंटर करनी है। अब Intraday Trading जब आप करते हो तो आपको मार्जिन मिलता है। अब अवेलेबल मार्जिन मैं यहाँ पे रिफ्रेश करूँ तो पाँच हज़ार रुपये में आप मुझे यहाँ पे अवेलेबल मार्जिन है। अब मैं यहाँ पे क्वांटिटीज अगर ट्रेड करना चाहता हूँ दस, तो दस क्वांटिटीज के लिए मुझे सिर्फ चौदह सौ पंद्रह सौ रुपये ही देने पड़ रहे हैं। तो मैं क्वांटिटी यहाँ पे एक्स्ट्रा ले सकता हूँ। लगभग यहाँ पे फाइव एक्स तक का लेवरेज मुझे मिल जाता है। एक्स्ट्रा मैं यहाँ पे जो स्टॉक्स है वह बाय कर सकता हूँ या फिर सेल कर सकता हूँ। फिलहाल मैं दस क्वांटिटी के साथ ट्रेड करूंगा।
और यहाँ पे मैं मार्केट ऑर्डर सेलेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि आपको ऑर्डर एग्जीक्यूट होती हुई दिखानी है। तो हमें सेल करना था actually four seven forty eight पे, लेकिन थोड़ा नीचे आ गया है तो हम यहाँ पे सेल कर देते हैं। तो सिंपली आपको इंट्राडे सेलेक्ट करके, क्वांटिटी सेलेक्ट करके सेल के ऊपर क्लिक कर देना है। सेल कंफर्म करना है, कंफर्म करोगे तो डायरेक्टली ऑर्डर आपका यहाँ पे दिखाई देगा। पोजीशंस में आपको दिखाई देगा कि आपने 10 क्वांटिटी सेल की है, एवरेज प्राइस है आपका four four seven forty seven point sixty five, अभी मार्केट चल रहा है seven forty seven point eighty. Market के ऊपर मैंने ये ऑर्डर एग्जीक्यूट किया है तो डायरेक्टली मार्केट पे जो प्राइस था उसके ऊपर हमारा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो गया है। अब यहाँ पे बज रहे हैं साढ़े बारह, साढ़े बारह बज रहे हैं और तीन बज के पंद्रह मिनट तक मेरे पास टाइम है इस स्टॉक में रहने का। अगर उससे पहले हमारा टारगेट हिट हो जाता है तो हम एग्जिट कर देंगे या फिर हम यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट कर देंगे, जो कि 752 के आसपास जो स्विंग हाई मैंने बताया था वो 752 के आसपास का स्टॉप लॉस है। तो अगर दोनों में से कोई भी हिट हो जाता है तो हम यहाँ पे एग्जीक्यूट कर देंगे। बाकी इस तरीके से आप Short Selling जो है वो स्टॉक में कर सकते हैं। अगर आपको एग्जिट करना है, इस पर्टिकुलर पोजीशन से एग्जिट करना है तो सिंपली आपको पोजीशन में जाके यहाँ पे एग्जिट बटन जो दिखाई दे रहा है उसे दबा देना है। एग्जिट के ऊपर अगर आप क्लिक कर दोगे तो आप यहाँ पे लिमिट या फिर मार्केट सेलेक्ट कर सकते हो, आपके ऊपर है क्या सेलेक्ट करना है आपको। और उसके बाद आपकी क्वांटिटी जितनी आपने सेल की है उतनी ही क्वांटिटी आपको एग्जिट के टाइम पे डालनी होगी, वरना कुछ स्टॉक बचे रह जाएंगे और वो ऑटो स्क्वायर ऑफ होके आपको पेनल्टी लगेगी। तो एग्जिट के ऊपर क्लिक कर देना है, आप एग्जिट हो जाओगे इस पर्टिकुलर स्टॉक में से या फिर इस पोजीशन में से, और आपका जितना भी प्रॉफिट होगा या फिर आप लॉस में एग्जिट करते हो तो उतना ही लॉस आपका रहेगा और आप पोजीशन से निकल जाओगे आसानी से। एग्जिट करने के टाइम पे आपको ये स्टॉक फिर से बाय करना होता है क्योंकि पहले हमने इसे सेल कर दिया है। तो ये बात आपको पता होनी चाहिए और इस तरीके से आप इंट्राडे में Short Selling कर सकते हो। डिलीवरी में आप शॉर्ट नहीं कर सकते, इक्विटी स्टॉक में, फ्यूचर एंड ऑप्शंस में आप Short Selling डिलीवरी में कर सकते हो, एक्सपायरी तक होल्ड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप कोई पर्टिकुलर स्टॉक इक्विटी इंट्राडे करना चाहते हो तो सिर्फ Short Selling इंट्राडे में ही आप कर सकते हो। तो फिलहाल तो दो रुपये का लॉस चल रहा है, क्वांटिटी मैंने कम ली है। देखते हैं किस तरीके से ये स्टॉक ट्रेड होता है। देखिए ये प्रॉफिट में आ गया, एक रुपये गेन हो रहा है हमारा। अब देखते हैं कहाँ तक ये स्टॉक नीचे जाता है और उस हिसाब से हम यहाँ पे एग्जिट करेंगे सवा तीन बजे से पहले। तो इस वीडियो में इतना ही था, Short Selling कैसे करते हैं, प्रोसेस क्या होता है, ये सारी चीज़ें मैंने बता दी है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।